Welcome back everyone, welcome to civil services study. आज डेट हो गई है 29 जुलाई 2020 और लगाते हैं टेस्ट नंबर 475। फोकस करेंगे करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। हाल ही में समाचारों में रहा है साइक्लोस्पोरा। क्या है साइक्लोस्पोरा? दक्षिण चीन सागर में आया चक्रवात है कोई एक संक्रमणीय बीमारी, अरब सागर में आया चक्रवात, या फिर एक सूक्ष्म जीवाणु जो विषाणुओं का भक्षण करता है। देखिए साइक्लोस्पोरा है एक संक्रमणीय बीमारी, ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो साइक्लोस्पोरा संयुक्त राज्य अमेरिका में फैली एक संक्रमणीय बीमारी है। यह रोग साइक्लोस्पोरा साइटनेंसिस नामक परजीवी के कारण होता है। यह परजीवी दूषित भोजन या जल के सेवन से लोगों की आंतों में पहुंचकर संक्रमण शुरू करता है। इस बीमारी में भूख न लगना, वजन में कमी आ जाना, सूजन, निम्न श्रेणी का बुखार, कमजोरी एवं दस्त जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। और माना जा रहा है कि साइको साइक्लोस्पोरा जो है वो पैकेट वाला जो सलाद आता है ना, उसको जो खाते हैं वहाँ के लोग, उनमें जैसे कि रेड गोभी हो गई, आइसबर्ग लेट्यूस हो गया, गाजर हो गई, इनसे हो रहा है ये। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा, तो ताजी खाइए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? दूसरा क्वेश्चन है ये। पहला स्टेटमेंट है, हैंडलाइन मुद्रास्फीति के अंतर्गत खाद्य और ईंधन की कीमतों को सम्मिलित नहीं किया जाता, जबकि कोर मुद्रास्फीति में इस इन्हें जो है वो शामिल किया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट है, जब भी कोर मुद्रास्फीति में वृद्धि होती है तो आरबीआई द्वारा बाजार से अतिरिक्त नकदी का अवशोषण करने हेतु नीतिगत दरों में कमी की जाती है। देखिए, सोचने वाली बात है कि आरबीआई द्वारा बाजार से अतिरिक्त नकदी का अवशोषण करना चाह रही है, मतलब पैसे को खींचना चाह रही है, चूसना चाह रही है मार्केट से, तो दरों को कम करेगी या बढ़ाएगी? दर बढ़ाएगी ना, तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। तीसरा स्टेटमेंट है, हैंडलाइन मुद्रास्फीति के विपरीत कोर मुद्रास्फीति के अंतर्गत खाद्य और ऊर्जा की परिवर्तनशील कीमतों को भी शामिल किया जाता है। देखिए गलत है ये, सारे के सारे स्टेटमेंट गलत है ये। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई भी नहीं। हैंडलाइन मुद्रास्फीति के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता ये, ये कोर मुद्रास्फीति के अंतर्गत शामिल किया जाता है, हैंडलाइन मुद्रास्फीति के अंतर्गत शामिल इसको नहीं किया जाता। तो देखिए उपरोक्त सारे के सारे गलत हैं। कोर मुद्रास्फीति के अंतर्गत खाद्य एवं ईंधों, खाद्य एवं ईंधन की कीमतों को सम्मिलित नहीं किया जाता, वही हैंडलाइन मुद्रास्फीति में इन्हें सम्मिलित किया जाता है। जबकि प्रश्न में क्या था कि हैंडलाइन मुद्रास्फीति के अंतर्गत खाद्य और ईंधन की कीमतों को सम्मिलित नहीं किया जाता।
और सही उत्तर क्या हो जाएगा? हेडलाइन मुद्रास्फीति में इन्हें सम्मिलित किया जाता है। इन्हें किन्हें? खाद्य और ईंधन की कीमतों को। कोर में नहीं किया जाता। कोर मुद्रास्फीति के विपरीत हेडलाइन मुद्रास्फीति के अंतर्गत खाद्य और ऊर्जा की परिवर्तनशील कीमतों को भी शामिल किया जाता है, उसमें था नहीं किया जाता है। जब कभी, जब भी कोर मुद्रास्फीति में वृद्धि होती है तो आरबीआई द्वारा बाजार से अतिरिक्त नकदी का अवशोषण करने के लिए नीतिगत दरों को बढ़ा दिया जाता है, वृद्धि की जाती है, कमी नहीं की जाती। और जब कोर मुद्रास्फीति में कमी होती है तो आरबीआई द्वारा नीतिगत दरों में जो है वो कमी कर दी जाती है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। हाल ही में समाचारों में रहे इंडोनेशिया के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर, चार चार बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है, तीन तीन सॉरी। पहला स्टेटमेंट है, यह दक्षिण पूर्व एशिया में स्थित एक अनूठा देश है। यह कौन? इंडोनेशिया की बात हो रही है, जो कि मुख्य रूप से अपने द्वीपों और सुंदर परिदृश्य के लिए विश्व भर में बहुत प्रसिद्ध है। इस देश की लगभग अस्सी प्रतिशत आबादी हिंदू धर्म को मानती है और यह दुनिया का चौथा सबसे अधिक आबादी वाला द्वीप समूह देश है। पहला कौन सा है फिर? ग्रीनलैंड। देखिए पहला वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, तीसरा वाला भी करेक्ट है, चौथा है ये दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला द्वीप समूह देश। दूसरा वाला गलत है क्योंकि यहाँ की अस्सी प्रतिशत आबादी इस्लाम धर्म को मानती है, हिंदू धर्म को नहीं मानती। तो दो से ही एलिमिनेट हो जाता है ये पूरा का पूरा प्रश्न। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वन और थ्री ओनली। तो कथन दो सही नहीं है यहाँ पर। इंडोनेशिया दक्षिण पूर्व एशिया में स्थित एक अनूठा देश है जो कि मुख्य रूप से अपने द्वीपों और सुंदर परिदृश्य के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। इस देश की लगभग अस्सी प्रतिशत आबादी इस्लाम धर्म को मानती है, हिंदू धर्म को नहीं। हिंद महासागर और प्रशांत महासागर के बीच स्थित है यह द्वीप समूह और दुनिया का चौथा सबसे अधिक आबादी वाला देश है। इंडोनेशिया की राजधानी है क्या? जकार्ता है और यहाँ का सबसे बड़ा धर्म है इस्लाम धर्म। इसके अलावा यहाँ पर ईसाई लोग, हिंदू लोग और बौद्ध धर्म को मानने वाले लोग भी मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन से पृथ्वी के पृष्ठ पर गतिक परिवर्तन लाने के लिए जिम्मेदार हैं? प्लेटों का संचलन, पृथ्वी का परिक्रमण, विद्युत चुंबकीय विकिरण। बताइए। पृथ्वी का परिक्रमण, परिक्रमा क्या होती है? किसी दूसरी चीज़ की परिक्रमा करना। यह है सूर्य इसके चारों ओर परिक्रमा कर रही है ना पृथ्वी, और उसकी खुद की भी गति जिसको बोलते हैं घूर्णन। अगर यहाँ परिक्रमण की जगह परिभ्रमण आता तब क्या होता? तब भी एक ही बात है, पर्यायवाची हैं दोनों, परिक्रमण और परिभ्रमण एक दूसरे के। तो इसमें क्या परिक्रमण होगा या इसकी जगह पृथ्वी का घूर्णन होता वो सही होता? देखिए पृथ्वी का घूर्णन भी है पृथ्वी पर गतिक परिवर्तन के लिए, और परिक्रमण भी है, अगर परिभ्रमण होता तो वो भी है। प्लेट संचलन भी है, गुरुत्व बल भी है अगर वो होता तो, विद्युत चुंबकीय विकिरण भी है। तो ये तीनों के तीनों डी है इसका आंसर, वन टू थ्री।
तो पृथ्वी के पृष्ठ पर गतिक परिवर्तनों में अंतर्जात बलों की भूमिका होती है। सामान्य रूप से अंतर्जात बलों की उत्पत्ति के संभावित कारणों में पृथ्वी के आंतरिक भाग में तापीय विषमता तथा शैलों का संकुचन और विस्तार होना है। साथ ही विद्युत चुंबकीय विकिरण, गुरुत्वीय बल की भी इसमें मुख्य भूमिका होती है और भूतापीय ऊर्जा की भी होती है। पृथ्वी का परिक्रमण एवं घूर्णन दोनों और पृथ्वी के पृष्ठ पर गतिक परिवर्तन लाने के लिए जिम्मेदार हैं भी। पृथ्वी के पृष्ठ पर गतिक परिवर्तन लाने के लिए जिम्मेदार हैं। अब इन पे गोला मारते हैं, चलिए। विद्युत चुंबकीय विकिरण, गुरुत्वीय बल और क्या है, भूतापीय ऊर्जा, पृथ्वी का परिक्रमण, पृथ्वी का घूर्णन, ये सभी। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन भारत की विदेश नीति के उद्देश्य हैं? चार चार स्टेटमेंट है यहाँ पर। पहला स्टेटमेंट है, भारत को पारंपरिक और गैर पारंपरिक खतरों से बचाना, ऐसा वातावरण बनाना जो भारत के समावेशी विकास के लिए अनुकूल हो, विदेश में भारतीय प्रवासियों को जोड़ना और उनके हितों की रक्षा करना, और यह सुनिश्चित करना कि वैश्विक मंचों पर भारत की आवाज़ सुनी जाए। बिल्कुल, ये तो सारे के सारे हैं, चारों के चारों। डी है इसका आंसर। तो देखिए, भारत की विदेश नीति के मुख्यतः चार महत्वपूर्ण उद्देश्य हैं। भारत को पारंपरिक और गैर पारंपरिक खतरों से बचाना, ऐसा वातावरण बनाना जो भारत के समावेशी विकास के लिए अनुकूल हो, जिससे देश में गरीब से गरीब व्यक्ति तक विकास का लाभ पहुँच सके, और यह सुनिश्चित करना कि वैश्विक मंचों पर भारत की आवाज़ सुनी जाए और विभिन्न वैश्विक आयामों जैसे कि आतंकवाद हो गया, जलवायु परिवर्तन हो गया, निःशस्त्रीकरण हो गया, और वैश्विक शासन के मुद्दे को भारत प्रभावित जो है वो कर सके। विदेश में भारतीय प्रवासियों को जोड़ना और उनके हितों की रक्षा करना भी इसके महत्वपूर्ण उद्देश्यों में शामिल है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा पंच, कौन सा पांच पंचशील सिद्धांतों में शामिल नहीं है? तो चार स्टेटमेंट है यहाँ पर, चार विकल्प हैं। पांच पंचशील सिद्धांतों में शामिल नहीं है कौन सा? एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता का पारस्परिक सम्मान करना, और दूसरा है पारस्परिक आक्रमण न करना, तीसरा है समान कार्य के लिए समान वेतन एवं महिलाओं की सुरक्षा और शांतिपूर्ण सह अस्तित्व। बताइए कौन सा है इसमें जो पांच पंचशील सिद्धांतों में शामिल नहीं है? एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता का सम्मान करना है, पारस्परिक आक्रमण ना करना भी है, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व स्थापित करना भी है, लेकिन समान कार्य के लिए समान वेतन नहीं है, सी नहीं है।
तो पंचशील सिद्धांत को सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन में चीन के तिब्बत क्षेत्र तथा भारत के मध्य संधि के लिए प्रतिपादित किया गया और बाद में इसका प्रयोग जो है वैश्विक स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को संचालित करने के लिए भी किया गया। पांच पंचशील सिद्धांत कौन-कौन से हैं? एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करना, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व, एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता की का पारस्परिक सम्मान करना, समता और आपसी लाभ और पारस्परिक आक्रमण न करना। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। हाल ही में चर्चा में रहा गुजराल डॉक्ट्रिन क्या है? पड़ोसी देशों को बिना किसी स्वार्थ के मदद करना, श्रीलंका में फैली कोई कब्र की बीमारी है, चीन और उत्तरी कोरिया के बीच संपन्न हुई परमाणु संधि या उभरती विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करना। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पड़ोसी देशों की बिना किसी स्वार्थ के मदद करना। तो देखिए गुजराल डॉक्ट्रिन जो हाल ही में चर्चा में रहा, देखिए ऐसा नहीं है चर्चा में जो रहेगी चीज़ वो करंट की होगी, ऐसी कोई एक्ट, अधिनियम या कोई संधि विभाग जो कभी बनाए गए लेकिन अभी चर्चा में है वो किसी ना किसी कारण, तो ऐसा नहीं है वो इस समय जिस चर्चा में है वही पूछेगा, उस समय जो बनाए गए, कब बनाए गए, किसने बनाया उनको, उस पर भी पूछ लेता है ना करंट से रिलेट करके। तो गुजराल डॉक्ट्रिन है क्या ये? वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में तत्कालीन विदेश मंत्री रहे इंद्र कुमार गुजराल की विदेश नीति संबंधी विचारों को लेकर बने सिद्धांतों को गुजराल डॉक्ट्रिन कहा जाता है और इसके तहत पड़ोसी देशों की बिना किसी स्वार्थ के मदद करने के विचार को प्राथमिकता दी गई। करता भी है इंडिया, नेपाल के साथ किया, भूटान के साथ किया, बांग्लादेश के साथ किया, श्रीलंका के साथ किया। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। पहला स्टेटमेंट है, हाल ही में किए गए शोध के अनुसार विश्व स्तर पर शार्क की संख्या में बढ़ोतरी हुई है और दुनिया भर में बहामास शार्क की बहुतायत के लिए, दुनिया भर में जो बहामास है वो शार्क की बहुतायत के लिए शीर्ष स्थान पर है, जबकि गुआम अंतिम स्थान पर। देखिए पहला वाला गलत है। हाल ही में किए गए शोध के अनुसार विश्व में शार्क की संख्या में कमी हुई है। बहुत सारी शार्क जो पाई जाती थी वो विलुप्त हो गई। और दूसरा वाला करेक्ट है, दुनिया भर में बहामास जो है वो शार्क की बहुतायत के लिए शीर्ष स्थान पर है, जबकि गुआम अंतिम स्थान पर। केवल दो यहाँ पर करेक्ट है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो क्यों पूछा गया ये सवाल? तो देखिए हाल ही में किए गए एक अध्ययन के अनुसार दुनिया की 19% प्रवाल भित्तियों में शार्क की अनुपस्थिति दर्ज की गई है, जो अब तक की दर्ज की गई शार्क की संख्या में सबसे बड़ी गिरावट है। इसलिए गलत है पहला स्टेटमेंट, तो बढ़ी नहीं है, घटी है।
अध्ययन से सामने आया है कि मछलियों को अत्यधिक अत्यधिक पकड़ना, घनी मानव आबादी एवं कमजोर शासन व्यवस्था के कारण आठ देशों से संबंधित तटीय जल निकाय से सार्क कार्यात्मक रूप से लुप्त हो गई है। यह अब तक का सबसे व्यापक अध्ययन है जो सार्क की बहुतायत को देखने के लिए किया गया है और इस अध्ययन में पाया गया है कि सार्क विलुप्त हो रही है धीरे धीरे। अब देखिए, विश्व स्तरीय सर्वेक्षण में शोधकर्ताओं ने पाया है कि 69 प्रवाल भित्तियों, या इसको परसेंटेज में देखा जाए तो लगभग 19 प्रतिशत प्रवाल भित्तियों में सार्क मौजूदगी लगभग ना के बराबर थी। उन्होंने ऐसा पाया अभी हाल ही में। दुनिया भर में बहामास जो है वो सार्क की बहुतायत के लिए शीर्ष स्थान पर है, जबकि गुआम जो है वो अंतिम स्थान पर है। बात करें बहामास की तो बहामास कैरेबियन सागर में वेस्ट इंडीज़ के ल्यूशियन द्वीप समूह के अंतर्गत एक देश है। और बात करें गुआम की तो गुआम पश्चिमी प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में माइक्रोनेशिया में एक अमेरिकी द्वीपीय क्षेत्र है, जहाँ सबसे कम है और यहाँ पर अधिक है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। समाचारों में रहे मालद्वीप के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना और बताना कि कौन सा करेक्ट है। क्यों है ये समाचारों में रहा हाल ही में? क्योंकि ये इसने अपना स्थापना दिवस मनाया। कौन सा स्थापना दिवस मनाया? पचपनवा या चौवनवा? पचपनवा स्थापना दिवस मनाया इसने हाल ही में। यहाँ का सबसे बड़ा धार्मिक समुदाय मुस्लिम धर्म है। मुस्लिम है, हिंदू है। इंडोनेशिया में तो इस्लाम धर्म अस्सी प्रतिशत से ऊपर है, यहाँ पर भी मुस्लिम धर्म ही है। पहला स्टेटमेंट है, मालदीव का भू क्षेत्र लगभग दो सौ अट्ठानवे वर्ग किलोमीटर है। तो भारत का पड़ोसी द्वीपीय देश है, कम से कम आपको एक अनुमान के तौर पर तो पता होना चाहिए ना लगभग में कितना है। सिविल सर्वेंट बनने की तैयारी में लगे हो आप, बिल्कुल करेक्ट है, दो सौ अट्ठानवे वर्ग किलोमीटर है, सारे के सारे तो सही हो गए, इसमें डी है इसका आंसर। तो देखिए, हाल ही में 26 जुलाई 2020 को मालदीव ने अपना पचपनवा स्थापना दिवस मनाया। इस अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री ने मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद को बधाई दी है। गौरतलब है कि भारत ने वर्तमान कोरोना वायरस महामारी के दौर में मालदीव की बहुत ही सहायता की है और सरकार ने मालदीव को कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच अपने संजीवनी अभियान के तहत आवश्यक औषधियाँ और खाद्य सामग्री प्रोवाइड कराई थी अभी हाल ही में। मालदीव का भू क्षेत्रफल लगभग दो सौ अट्ठानवे वर्ग किलोमीटर है और यहाँ का सबसे बड़ा धार्मिक संप्रदाय है मुस्लिम धर्म। मालदीव की राजधानी माले है, याद रखिएगा, जो इसका सबसे अधिक आबादी वाला शहर है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। हाल ही में अपने प्रतिष्ठित उपन्यास बर्न्ट शुगर के लिए 2020 के बुकर पुरस्कार के लिए चुने गए तेरह लोगों की सूची में शामिल होने वाली भारतीय मूल की लेखिका का नाम बता दीजिए, क्या है?
ये वही पुरस्कार है जो 2019 में मार्गरेट एटवुड और बर्नार्डिन एवारिस्टो को मिला था। तो इसी पुरस्कार के लिए 2020 में तेरह लोगों को चुना गया है, तेरह लोगों की सूची निकाली गई है। इनमें से किसी एक को मिलेगा, दो को ही मिल सकता है, मतलब तीन को ही मिल सकता है। और इसी तेरह लोगों की सूची में, इन्हीं तेरह लोगों की सूची में भारतीय मूल की अवनी दोषी को शामिल किया गया है और इनका उपन्यास है बर्न्ट शुगर। यही है अवनी दोषी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। और इसका आंसर क्या नहीं होगा? रोशनी सावंत नहीं होगा, हेमा मुदगल नहीं होगा, जयश्री रौतेला नहीं होगा। तो देखिए, दुबई में रहने वाली भारतीय मूल की लेखिका नाम है उनका अवनी दोषी को उनके उपन्यास, उपन्यास का नाम क्या? बर्न्ट शुगर के लिए प्रतिष्ठित 2020 के बुकर पुरस्कार के लिए चुने गए तेरह लेखकों की सूची में शामिल किया गया है। वहीं अवनी दोषी के अलावा इस सूची में दो बुकर पुरस्कार जीत चुकी हिलेरी मेंटल को उनके उपन्यास the mirror and the light के लिए भी इस सूची में शामिल किया गया है। तो already the mirror and the light की लेखिका हिलेरी मेंटल भी बड़ी दावेदार है इन तेरह में देखा जाए तो। देखते हैं किसको मिलेगा। अब देखिए, बात करें इस पुरस्कार की, तो इस पुरस्कार की शुरुआत हुई थी 1969 में अंग्रेजी में प्रकाशित उपन्यासों को प्रोत्साहन देने के लिए। बीते वर्ष मतलब 2019 में कनाडा की मार्गरेट एटवुड और ब्रिटेन की बर्नार्डिन एवारिस्टो को संयुक्त रूप से जो है इस पुरस्कार के लिए चुना गया था और बहुत सारे एग्ज़ाम में, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में इस सवाल को पूछा गया। तो देखते हैं अवनी दोषी को मिल जाए, बाकी पता चल जाएगा। तो दस प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा एक से दो बार। धन्यवाद।